अस्सलाम वालेकुम, welcome back problem solvers में। रिसेंट वीडियो में मैंने आप लोगों को whatsapp के ऊपर अकाउंट क्रिएट करने का तरीका बताया था। ये वीडियो है बेसिकली whatsapp status से रिलेटेड। आप whatsapp के ऊपर अपना स्टेटस कैसे लगा सकते हो। बहुत सारे लोगों ने स्टेटस लगाया होगा, आपने देखा भी होगा। अब आपका मन चाहा, आपका दिल किया कि मैं भी अपने whatsapp के ऊपर स्टेटस लगाऊं। आपने कोई वीडियो, कोई पिक्चर, कोई टेक्स्ट आपने ढूंढ लिया, अब आपको समझ नहीं आ रही स्टेटस लगाना कैसे है। और कुछ लोग चाह रहे होते हैं कि हम लिमिटेड लोगों को स्टेटस दिखाएं, मतलब कि जीएफ को, बीएफ को, कुछ ख़ास बंदों को दिखाएं, कुछ बंदों को हम नहीं दिखाना चाहते। उस टॉपिक से रिलेटेड भी इस वीडियो में बात करेंगे। मेरा नाम है ज़ैन, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी से कर देना, क्योंकि आपका भाई इस तरह के प्रॉब्लम सॉल्यूशन से related videos problem solver channel के ऊपर पोस्ट करता रहता है। इसके लिए आपने करना क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल आप whatsapp की सेटिंग से रिलेटेड इंफॉर्मेशन ले लें, उसके बाद मैं स्टेटस लगाने का भी तरीका बता देता हूँ, कितने तरह के स्टेटस लग सकते हैं। अब अपडेट वाला सेक्शन आ चुका है, पहले स्टेटस के नाम से आ, ये ऑप्शन था, ठीक है, चैट के साथ ही बिल्कुल ये अपडेट्स वाला ऑप्शन है। यहाँ पर आने के बाद आपने थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है, यहाँ पर आपको शो हो जाएगा स्टेटस प्राइवेसी, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके अलावा आप सेटिंग में जाने के बाद भी ना प्राइवेसी वाले सेक्शन में जा सकते हैं, ठीक है। सेटिंग में जाने के बाद, अकाउंट में जाने के बाद, नहीं अकाउंट नहीं है, प्राइवेसी वाले सेक्शन में जाने के बाद यहाँ पर स्टेटस वाला सेक्शन मिल जाता है, प्राइवेसी, ठीक हो गया। दोनों जगहों से आप आ सकते हो। अब मैं थ्री डॉट्स पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं स्टेटस प्राइवेसी वाले सेक्शन में आता हूँ। यहाँ पर who can see my status updates, कौन मेरा स्टेटस देख सकता है। माय कॉन्टैक्ट्स, समझिएगा ध्यान से, माय कॉन्टैक्ट्स फर्स्ट जो ऑप्शन है इसका मतलब है कि आपके तमाम कॉन्टैक्ट्स, जिन नंबर्स को आपने सेव किया हुआ है और उन्होंने भी आपका नंबर सेव किया हुआ है, जिन्होंने whatsapp बनाया हुआ है, वो तमाम आपके नंबर आपका जो है ना वो स्टेटस देख सकते हैं। माय कॉन्टैक्ट्स एक्सेप्ट, सेकंड वाले ऑप्शन के बारे में बात करते हैं। माय कॉन्टैक्ट्स एक्सेप्ट, इसका मतलब क्या है? माय कॉन्टैक्ट्स का मतलब मेरे तमाम कॉन्टैक्ट्स देख सकते हैं, लेकिन इन लोगों के अलावा। समझिएगा सेकंड ऑप्शन के बारे में again, my contacts except, my contacts मेरे तमाम नंबर तमाम लोग देख सकते हैं, लेकिन इन लोगों के अलावा जिनको सेलेक्ट किया जाएगा। अभी देखिएगा, ये मैं इनको अनसेलेक्ट करता हूँ। मैं जैसे कि सेलेक्ट करता हूँ मिस्टर सैम और उमर को सिलेक्ट करता हूँ। अब ये दो लोग सेलेक्ट हो चुके हैं, इनको मेरा स्टेटस नहीं देखने को मिलेगा, बाकी सब लोगों को मेरा स्टेटस देखने को मिलेगा। मैं ओके करता हूँ। अब देखिएगा टू एक्सक्लूडेड, मतलब कि दो लोग एक्सक्लूड हो चुके हैं, उनको मेरा स्टेटस नहीं दिखाई देगा।
थर्ड ऑप्शन के बारे में बात करते हैं, ओनली शेयर विद, मतलब कि आप एक दो लोगों को दिखाना चाहते हो, ठीक है, यहाँ पर आप अनसेलेक्ट कर सकते हो, एक दो लोगों को दिखाना चाहते हो, जैसा कि मैं जैन को दिखाना चाहता हूँ, मैंने एक जैन को सिलेक्ट कर लिया, अब मैं मार्क पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, वन इंक्लूडेड मतलब सिर्फ एक ही बंदा मेरा स्टेटस देख सकता है। अब मेरे whatsapp के ऊपर स्टेटस के ऊपर प्राइवेसी लग चुकी है, ओनली शेयर विद मतलब एक ही बंदा जैन मेरा स्टेटस देख सकता है। G F B F specific person को दिखाने के लिए आप ये वाली सेटिंग यूज़ कर सकते हो। उसके बाद अब स्टेटस की तरफ आते हैं, स्टेटस आप कैसे लगा सकते हैं, वो जो मैंने डिटेल शेयर की है वो आप लोगों के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आती है, आ, कुछ रिश्तेदार भी होते हैं ना, भाई तूने ये स्टेटस लगाया, तूने गाना लगाया, ये किया वो किया, उनसे बच सकते हो। माई स्टेटस के ऊपर आपने क्लिक करना है, देन यहाँ पर आने के बाद आपने अपनी वीडियो या फ़ोटो वो आपने सेलेक्ट करनी है। मैं एक अपनी फ़ोटो सेलेक्ट कर सक कर लिया मैंने। उसके बाद यहाँ पर आप इस फ़ोटो को क्रॉप करना चाहो वो कर सकते हो, ठीक हो गया। इसकी डायरेक्शन चेंज करना चाहो, इसके ऊपर कोई इमोजी लगाना चाहो वो लगा सकते हो, टेक्स्ट कुछ लिखना चाहो पिक्चर के ऊपर वो लिख सकते हो। और पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करके यहाँ से आप इसके ऊपर ड्रा कुछ करना चाहो, किसी चीज़ को हाईलाइट करना चाहो वो कर सकते हो। ऐड अ कैप्शन मतलब कि आप स्टेटस के ऊपर कोई कैप्शन, कोई टेक्स्ट लिखना चाहते हो पिक्चर के नीचे शो हो अलहदा से, वो आप लिख सकते हो, ठीक हो गया। स्वाइप अप फिल्टर, इसके ऊपर आप फ़िल्टर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। पिक्चर के कलर्स को चेंज अप करना चाहो वो कर सकते हो। मेरी स्टेटस के ऊपर प्राइवेसी लगी हुई है, यहाँ से भी आप प्राइवेसी लगा सकते हो, ठीक है। वही चीज़ें हैं जो मैंने आपके साथ शेयर की हैं। इंफॉर्मेशन मैं चले टेक्स्ट ये लिख लेता हूँ, ठीक है। मैंने इन्फॉर्मेशन लिख दी, अब मैं सेंड वाले आइकन के ऊपर क्लिक करता हूँ। अब मेरा स्टेटस जो है ना वो लग चुका है whatsapp के ऊपर। अब मैं दोबारा स्टेटस के ऊपर क्लिक करता हूँ। अब ये देख सकते हैं माय स्टेटस वाले सेक्शन में मेरा एक स्टेटस अभी लगा है, वो लगी है एक पिक्चर। और यहाँ पर क्लिक करके आप देख सकोगे कितने लोगों ने आपका स्टेटस देखा और कोई अगर रिस्पॉन्स वगैरह करता है आपको चैट वाले सेक्शन में देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप अगर इसको डिलीट स्टेटस को करना चाहो तो आप थ्री डॉट्स पे क्लिक करके इसको डिलीट भी इजीली कर सकते हो। दोबारा कोई और स्टेटस लगाना चाहो उसका क्या तरीका कार है, आपने माई स्टेटस के ऊपर क्लिक करना है, इस कैमरे वाले आइकन पे क्लिक करना है, दोबारा सेलेक्ट करेंगे वो दूसरा स्टेटस लग जाएगा और इसी लाइन में आपको वो भी स्टेटस देखने को मिल जाएगा। अच्छा, ये जो मैंने इन्फॉर्मेशन शेयर किया है, आप पिक्चर वीडियो लगाना चाहो तो कैसे लगा सकते हो। अगर आप कोई टेक्स्ट स्टेटस पर लगाना चाहो, कोई इंफॉर्मेशन आप टेक्स्ट की फॉर्म में देना चाहते हो तो उसका तरीकाकार ये है, पेंसिल वाला आइकन आपको बॉटम में भी मिल सकता है, टॉप के ऊपर भी आपको मिल सकता है। आपने पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करना है। यहाँ पर रिसेंट अपडेट भी आई है, आप वॉइस अपना मैसेज भी स्टेटस पर लगा सकते हो। तो आप लगाना चाहो तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे, ठीक है, आपकी वॉइस रिकॉर्ड होती जाएगी और वो स्टेटस के ऊपर लग जाएगी, ठीक है। ये देख सकते हैं अभी मेरी वॉइस रिकॉर्ड हो रही है। उसके अलावा आप कोई टेक्स्ट स्टेटस लगाना चाहो, जैसा कि मैं लगाता हूँ how are you, ये मेरा स्टेटस हो गया, ये टेक्स्ट हो गया। अब यहाँ से आप कोई इमोजी लगाना चाहो, टेक्स्ट का फ़ॉन्ट चेंज करना चाहो, कलर बैकग्राउंड चेंज करना चाहो, वो करने के बाद आप सेंड पे क्लिक करेंगे, वो आपका जो है ना वो टेक्स्ट स्टेटस पर लग जाएगा, या वॉइस लगाना चाहो वो लग जाएगी। और आपका जो स्टेटस होता है whatsapp के ऊपर जो लगता है वो 24 घंटे बाद डिसअपियर मतलब ख़त्म हो जाता है, डिलीट हो जाता है, 24 घंटे बाद स्टेटस नज़र नहीं आता। I hope कि आप अंडरस्टैंड कर गए होंगे क्या whatsapp के ऊपर स्टेटस कैसे लगा सकते हैं। स्टेटस से रिलेटेड कुछ मैंने आप लोग के साथ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी शेयर किया है, मतलब आप प्राइवेसी कैसे लगा सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाजमी से लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आपका भाई ऐसी informative videos problem solver channel के ऊपर लाता रहता है। मिलते हैं नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।